हेलो दोस्तों कैसे हैं आप सब मैं आपका दोस्त आसिप चोदरी एक और वीडियो के साथ आज आपके सामने फिर साज जिरू तो भाई आज हमने नुकुल भाई के चार बच्चे पहुचाये लोनी और ये दूसरी बार पहुचायें यह आप से जो पहले बच्चे आपने दे तो वहुत गरम बच्चे थे उड़ान तो बहुत ही उनके अंदर लेकिन उनका जो जमाऊ था वहुत थूढ़ा कम था जैले मुझे रोक के बच्चे चाहिए तो अब की बार मैंनों को चार बच्चे बिल्कुल नॉर्मल ठंडे बलट के बच्चे दियें जिनको या बिल्कुल 500 गरों पर भी छोड़ लेगा न भाई फी वहां से भी निकटने के बिल्कुल नॉर्मल बच्चे दिये हैं कि रेचलिटी भागनी को गारांटे नियुक्तार के माथे भागनी को चुटेगा तो यह रूकेगा यह एकर रुक गया तो लास्ट करेगा और निकल गया तो बहाई एक मैंच पचास कभूतर चुटते तो बहुतते हैं तो खाल-में से कुछ बाघते हैं कि से जीतने गरते हें फिस पीकिस्मत जीत होती हैं लो इप अपनी मेहनत अच्छी करो नसल अच्छी होनी चाहिए मेहननत नसल और यह उनाी होनु है कबूतर और पार का हिसाब किताब करता है अब पूतर अगर नोर्म नुड़ेगा तो टैम से बैट जाएगा उस कबूतर का भी क्या फाइदा अगर कबूतर बैठे भी तो लाश्ट वाले कबूतर वह बैठे ना तो तो चलो ठीक भी है या मद कुछ सब्सक्राइब ने जीते और दूसरी बार फिर भाई के पास बच्चे पोचा रहे हैं पहले भाई के पास में तोड़े गरम बच्चे पोचा है थी हमने तोनों की परवास तोनों के अंदर बहुत थी घर भी और बाहर भी लेकिन वो बाहर ठीके नहीं थी उसकी कारण यह था कि वो उचे उड़ते गुसके आस्मान में अब जो को उता गरम बजाज रखता है वो उचे उड़ता है जाके न तो भाई को बिल्कुल special कहके मैंने दिये भाई यह बिल्कुल छोटे गाउं के बच्चे हैं आप छोटे गाउं पर आज इनको डाले ना कठनी के नहीं है ठीक है तो उस बिल्क लाइन में से भाई को आज ही पांच बच्चे हमने दुबारा दिये हैं और यह थोड़े छोटे हैं बच्चे दो लाल इनके वज़ए यह बच्चा है इसके साथ का यह वाइट बच्चा ह दो लाल भाई हैं और यह एक अलग है ठीक है तो दोस्तों यह बच्चे आपको कैसे लगी वार कमेंड बॉक्स में कमेंड कर जुरू कर देना आप ठीक है